नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं AFC Times. बात करते हैं bigg boss 18 की। दोस्तों, salman khan bigg boss के weekend ka vaar शूट करने जा चुके हैं। weekend ka vaar की शूटिंग स्टार्ट हो चुकी है। जैसा कि पहले कहा जा रहा था कि पता नहीं शूट होगा कि नहीं होगा, लेकिन कंफर्म शूट स्टार्ट हो चुका है। salman khan weekend ka vaar को शूट कर रहे हैं। और आपको बताते चलें कि इस हफ्ते कौन-कौन से मुद्दे रहने वाले हैं, salman khan किन-किन मुद्दों में बात करने वाले हैं, क्योंकि इस हफ्ते कोई भी बाहर से गेस्ट आने की कोई इंफॉर्मेशन अभी तक नहीं आई है कि कोई बाहर से गेस्ट आ रहा है या कुछ ऐसा टास्क वगैरह होने वाला है, अभी इंफॉर्मेशन नहीं निकली। बाकी जो भी होगा अंदर से इंफॉर्मेशन निकलेगी, हम आपको बताएंगे। तो इस हफ्ते क्या मुद्दे रहने वाले हैं, क्योंकि salman khan ऑलरेडी थोड़ा सा डिस्टर्ब है सारी चीजों को लेकर के, तो मुद्दे क्या क्या रहने वाले हैं। इस हफ्ते काफी अच्छा bigg boss गया है अभी तक। पहले हफ्ते तो उतना अच्छा नहीं गया था, लेकिन ये सेकेंड वीक बहुत ही बेहतरीन गया है और धीरे-धीरे अपनी मतलब ऊंचाई को बढ़ता जा रहा है bigg boss, मतलब फ्लो में पकड़ रहा है, जो चीजें होनी चाहिए वो होना शुरू हो गई हैं। और इस हफ्ते का पूरा का पूरा वीक Avinash वर्सेस ऑल करा है। भैया अविनाश ने सारे लोगों से पंगा ले रखा है। अब घर पे दो ही समस्याएं हैं इस समय, एक खाना है और दूसरा अविनाश ने जो बवाल काट रखा है। वो चीजें, दो चीजें मुद्दे बनी है। और खाने के पीछे ही अविनाश को बाहर किया गया, फिर bigg boss ने उठा करके जेल में डाल दिया। मतलब पता नहीं क्या है, अपने हिसाब से सारा bigg boss करते हैं। पहले बाहर किया फिर जेल में डाल दिया। घर वाले कह रहे हैं भाई जेल में डालो तो नहीं सुनना, नहीं पहले बाहर करेंगे फिर जेल में डाल देंगे, जो भी है। तो इस हफ्ते जो है अविनाश की भी क्लास लग सकती है, क्योंकि अविनाश ने भी कई जगह कुछ ऐसी बातें बोली हैं जो नहीं बोलनी चाहिए, कुछ ऐसी बदतमीजी की है। इसके अलावा अविनाश ने थोड़ा सा मतलब एग्रेसिव मूड दिखाने की कोशिश करी है, दिखावा कुछ ज्यादा किया है, मतलब जो रियलिटी से अलग हटके सल वहां पर अविनाश ने दिखाने की कोशिश करी है। इस वजह से अविनाश की क्लास लगती नजर आ रही है। लेकिन इस हफ्ते अगर कुछ भी कंटेंट रहा है तो वो अविनाश के पीछे ही रहा है। अविनाश सब ना करता तो इस हफ्ते कोई भी कंटेंट bigg boss के पास नहीं था, तो एक अच्छा कंटेंट भी दिया है, तो हो सकता है इस वजह से कम भी डांट पड़े उसको। तो, अ, जिस तरीके से रीजन उसने दिए हैं वो बहुत अच्छा रहा है, वो गेम बहुत अच्छा खेल रहा है, जैसा कि bigg boss में होना चाहिए उस तरीके का हो रहा है। दूसरी बात, हो सकता है कि सलमान उसकी तारीफ भी करें कि भाई तुमने बहुत अच्छा खेला। वहां पर जिस तरीके से करणवीर ने जो बात बोली थी, तो करणवीर की भी थोड़ी बहुत क्लास रख सकती है कि बहन वाले मुद्दे में कि भाई, तो ये सारी चीजें वो बोल सकते हैं। तो तारीफ के ज्यादा चांसेस दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर अविनाश के, और थोड़ा बहुत क्लास तो लगेगी वहां पर, करण की भी लगेगी। दूसरा अरफीन वाला मुद्दा था कि अरफीन के साथ जिस तरीके से अरफीन के प्रोफेशन को लेकर के उसने बोला, तो वहां पर भी सलमान थोड़ा बहुत बोल सकते हैं, बाकी कोई बड़ा विषय नहीं है। अ, वहां पर उसने बोला था माइंड रीडर है, माइंड, तो वो तो बोलेंगे भाई आप एक्टर हो तो एक्टर ही बोलेंगे, तो उसमें कोई बेइज्जती वाली बात बहुत बड़ी नहीं थी। जिस तरीके से अरफीन और अरफीन की वाइफ दोनों उस मुद्दे को इतना ज्यादा घसीट रहे हैं तीन दिन से लगातार, तो ऐसा नहीं लगता है कि salman khan उस पर ज्यादा बात करेंगे, क्योंकि जब ज्यादा कोई मुद्दा घिस जाता है तो सलमान समझ जाते हैं कि भैया ये तो ऑलरेडी फुटेज ले रहे हैं इस चीज पे, तो बोलने की जरूरत ही नहीं है, है ना। तो वहां पर उस मुद्दे पे कम, लेकिन शिल्पा वाले मुद्दे पे सलमान अविनाश की क्लास लगा सकते हैं, क्योंकि जिस तरीके से, अ, उसके बात करने का तरीका है, टोन है, तो वो शिल्पा शिरोडकर जो कि उम्र में काफी बड़ी है, उनसे काफी मतलब इस तरीके से बात करता है, मतलब बेइज्जती वाले लहजे से, उसकी जो टोन होती है बहुत मतलब अलग तरीके की टोन होती है। तो शिल्पा को उसने अलग ही टारगेट कर रखा है, गलत तरीके की टोन में बात करता है, इस वजह से उसकी क्लास लग सकती है। हाँ, नायरा की भी क्लास लगेगी, क्योंकि नायरा जिस तरीके से किसी का भी स्टैंड नहीं लेती हैं, किसी भी मुद्दे में बोलना नहीं होता, कोई भी मतलब न्यूट्रल रहती है, तो इन बातों को लेकर के भी सलमान खान नायरा की अच्छी खासी क्लास लगा सकते हैं। दूसरी बात, बिना किसी तरीके का स्पष्टीकरण दिए bigg boss ने एक अलग ही गेम खेल दिया कि भैया <laughs> मतलब बाहर किया और उसके बाद अविनाश को फिर से बंद कर दिया। अब वहां पर वो उन चीज़ों को लेकर के, खाने पीने की चीज़ों को लेकर के जिस तरीके से वो बाइसनेस दिखा रहा है, वो सारी चीज़ें भी मुद्दा रह सकती हैं, थोड़ा बहुत उसमें चर्चा हो सकती है, बाकी बहुत ज़्यादा चर्चा नहीं होगी। हाँ, अविनाश, ईसा और एलिस की जिस तरीके से फ्रेंडशिप, जो बॉन्ड देखने को मिला है, इसमें सलमान खान थोड़ी तारीफ कर सकते हैं कि यार बहुत अच्छा कर रहे हो, या फिर थोड़ा खिंचाई भी कर सकते हैं कि भाई तुम लोग ओवर करने की कोशिश कर रहे हो। लेकिन जिस तरीके का बॉन्ड देखने को मिल रहा है, ऐसा लग रहा है कि वो रियल वाला बॉन्ड है, मतलब वो नकली वाला दिखाने वाला नहीं है, तो हो सकता है इसमें सलमान अच्छी खासी तारीफ करें। हेमा शर्मा, रजत, बग्गा, मुस्कान और चाहत पर सलमान चर्चा नहीं करेंगे, सलमान इनको इग्नोर करने वाले हैं, ये साफ समझ में आ रहा है, क्योंकि हेमा और बग्गा में कुछ कहानी है नहीं, मुस्कान में कुछ है नहीं। बात करेंगे चाहत की तो चाहत को इग्नोर करेंगे। इसके अलावा रजत काफी अच्छा खेल रहा है, काफी अच्छा तहलका काट रहा है, लेकिन रजत को भी इग्नोर करेंगे सलमान, क्योंकि रजत को विनर नहीं बनाना उनको, उनको रजत से कंटेंट निकालना है। और जो weekend ka vaar होता है उसमें जो सलमान बोलते हैं, जो चीजें होती हैं वही लास्ट तक लेके जाती हैं। आपने पिछले ओटीटी वाले में देखा होगा कि बार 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 सना मकबूल को टार्चर किया जा रहा था, बार बार हर चीज में उसको किया जा रहा था, क्योंकि उनको विनर बनाना था, वो उनका गेम था, इसलिए सना मकबूल पे सारी बातें हो रही थी। तो इसी तरीके से इस बार भी बहुत ज्यादा कुछ नहीं होगा, चाहत पे ज्यादा बात करी नहीं जाएगी, रजत पे नहीं करी जाएगी, क्योंकि रजत को विनर नहीं बनाना, उनसे केवल कंटेंट लेना है। भले ही रजत वोटिंग वोटिंग में नंबर वन चल रहा हो, लेकिन कुछ नहीं होने वाला। जबकि रजत ने काफी कुछ मुद्दे भी दिए हैं bigg boss को, काफी लड़ाई झगड़े किए हैं, हर चीज में वो घुसता रहा है, खाने वाला मुद्दा हो, किचन का मुद्दा हो, हर चीज में उसने काफी कुछ कंटेंट देने की कोशिश करी है। लेकिन जिस तरीके से सारी चीजें हुई हैं तो नहीं लगता कि रजत से ज्यादा बातचीत होने वाली है। अब बात करते हैं कि इवेक्शन कब होगा, क्या होगा। तो भैया इवेक्शन तो हंड्रेड परसेंट होगा और इस हफ्ते इवेक्शन होना भी चाहिए, क्योंकि पिछले हफ्ते कोई इवेक्शन हुआ नहीं, वकील साहब ऑलरेडी घर से बाहर जा चुके हैं। ऐसी कंडीशन में इवेक्शन जरूर होगा और इवेक्शन होने वाला है वहां पर बग्गा या फिर हेमा जी में से किसी एक का इवेक्शन होगा, या फिर डबल इवेक्शन भी हो सकते हैं। लेकिन अभी फिलहाल डबल इवेक्शन के चांसेस नहीं है, क्योंकि अभी तो bigg boss शुरुआत हुआ है, तीन महीने चलना है, तो सिंगल इवेक्शन ही होगा, हेमा या फिर बग्गा जी घर के बाहर जाने वाले हैं। बाकी जो भी अपडेट होगी लगातार आपको हमारे इसी चैनल पे मिलती रहेगी। सब्सक्राइब नहीं किया तो कर जरूर लीजिएगा। मिलेंगे फिर किसी नए वीडियो के साथ। नमस्कार।